इवनिंग एजेंडा में बहुत स्वागत आपके साथ मैं हूँ ललित प्रजापती सबसे पहले बात करेंगे पोस्टल बैलेट पर मचे विवाद की मद्यप्रदेश के बाला घाट में पोस्टल बैलेट विवाद में एक और कारवाई हुई है तहसीलदार के बाद अब SDM भी सस्पंड कर दिये गए हैं हाला कि कॉंग्रेस इस कारवाई से संतुष्ट नहीं है वहीं बीजेपी का कहाना है कि चुनावायो के निर्देश के मुताबिक काम हो रहा है बाला घाट डाक मतपत्र वीडियो वारल होने के मामले में कलेक्टर ने फिर कारवाई की तहसीलदार के बाद SDM पर गार्ज गिरी है SDM गुपाल सोनी को सस्पंड कर दिया गया SDM की जगह डेपुटी कलेक्टर को निर्वाचन की जिम्मतारी दी गई उधर कॉंग्रेस कलेक्टर की कार्यवाई ही से संतुष्ट नहीं देखी और कलेक्टर को ही हटाने की मांग कर दी उधर बीडी शर्मा ने बालगाट मामले में कहा कि चुनाव आयोक के निर्देश के अनुसार काम हुआ है और पूरे मामले में कमीशन अपने स्तर पर कर्रवाई कर रहा है लेकिन नौम्स के तैट ही वहां के प्रशाशन ने जो कार्वाई किये उसमें किसी परकार का कोई लेकुना नहीं था ना किसी परकार का कोई अलग परकार के मंसा थी तो इलेक्षन कमीशन के निर्देशों पर ही जो भी लापरवाई हुई होगी तो उसको लेकर के इलेक्षन कमीशन ने भी संग्यार में लिया है और जिसके खलाब कारवाई करनी चाहिए इलेक्षन कमीशन के संग्यार में आकर के वो उसको अपने नजर में लेकर उस पर कारवाई कर रहा है पोस्टल बैलेट विवाद को लेकर बालाघाट कलेक्टर ने पहले भी सफाई दी थी आलग कि कॉंग्रेस इस मामले को तूल दे रही है कलेक्टर पर ही कारवाई की मांग कर रही है ऐसे में चुनावायोग पूरे मामले में आगे क्या कदम उठाता है ये देखना दल्चस्प होगा इधार 36 गल में चुनावी नतीजों से पहले सीम भुपेश बगेल दिल्ली में सुनिया गांधी इससे मुलाकात करने पहुँचे काउंटिंग को लेकर दोनों निताओं के भी चर्चा हुई है तो काउंटिंग से पहले मुलाकातों का दौर लगातार जारी है और दिल्ली के हलचल बढ़ी हुई है कॉंग्रिस की तरफ से भी बीजेपी की तरफ से भी 36 गण में चुनावी नतीजों से पहले मुख्यमंत्री भुपेश बगेल दिल्ली में सुनिया गांधी से मुलाकात करने पहुचे मुलाकात उन्होंने की काउंटिंग को लेकर दोनों निताओं के भी चर्चा हुई है तीन तारीक को नतीजे आने हैं इस से पहले इस दौरे को बेहत महत्वपूर माना जा रहा है इधर मतगणना से पहले 36 गण में भी बीजे पी एक्टिव है बीजे पी के जो प्रभारी हैं वो माथुर वुराइपूर पहुचने वाले हैं दो तारीक को पहुचने वाले हैं और राजधानी में चौनाव परिन्याम को लेकर वो एक महत्वपूर बैठ़क करेंगे वार रूम में बैठ कर नतीजों को लेकर पलपल की अपडेट भी भोलेंगे और 36 गड़ वीजे पी के प्रभारी हो माथुर ने 36 गड़ BJP के प्रभारी ओम माथूर ने प्रदेश में BJP को बहुमत मिलने का दावा किया है माथूर ने ट्वीट में दावा किया कि हम राजनातिक पंडितों को चौकाने वाले है राजस्तान के साथ 36 गड़ में भी हमारी सरकार बनने जा रही है 3 दिसम्बर को BJP की जीत होगी इधर ओम माथूर के ट्वीट पर कॉंग्रेस ने भी पलटवार किया है कॉंग्रेस के प्रवक्ता धने ठाकूर का क्याना है कि चुनाओ वाले सभी राज्यों में कॉंग्रेस की सरकार बन रही है बीजेपी का कमल नहीं खिलने वाला 35 दिसम्बर मध्य परदेश राजिस्थान तिलंगाना में कॉंग्रेस की सरकार बन रही है मिजोरम में कॉंग्रेस गडबंधन की सरकार बन रही है और भारती जनता पार्टी इन पांचे और राजियों में कहीं भी नजर नहीं आ रही है अनेक राजितिक पंडित हैं, सरवे करने माले जो लोग हैं और जनता कारुजान पांचों प्रदेसों में कांगरेस के पक्ष में है कांगरेस की सरकार यहां बन रही है और भारती जनता पार्टी का कमल अब कहीं खिलने वाला नहीं है 2023 में इन पांच राजियों में कांगरेस जीतेगी और 2024 में केंद्रे से भी नरेंदर मोधी सरकार की विदाईता है 36 गड़ में भारती जनता पार्टी की सरकार पूर्ण भवमत के साथ बनने जा रही है कांगरेस ने 36 गड़ की जनता का भरोसा खो दिया है और इसलिए लगातार कॉंगरेस के नेता भरोसा तलासते लगातार देखे गए भरोसे का सम्मेलन करते देखे गए कुल मिला करके भरोसे के संकट से जूज रही कॉंगरेस हार मान चुकी है आने वाले समय में जब तीन तरीख को परिनाम निकल करके आएंगे जनता का सकरात्मक प्रतिसाद जनता का आसिरवाद जिस प्रकार से चुनाओं के दर्मियान भारती जनता पार्टी के नेताओं को कारेकरताओं को प्रतियासी को मिला है उस आधार पर हम कह सकते हैं कि तीन तारिक को जब परिनाम निकल करके आएंगे जनता पार्टी के सरकार पूर्ण भवगमत से बनेगी और जनता भारती जनता पार्टी के साथ है तो तीन दिसंबर को विधान सभा चुनाओं की मदगरणा से पहले राजनतिक पार्टीों ने जीत को लेकर जश्टनी की तैयारियां शुरू कर दी है खरगोन जिले के आदिवासी बाहुलिय भगवानपुरा विधानसभा सीट है कॉंग्रिस के प्रत्याशी है केदार डाबर उनके समर्थकों ने मिठाई दुकान पहुँचकर एक कावन किलो बूंदी के लड्डू का ओर्डर दे दिया है न्यूज 18 ने भगवानपुरा विधानसभाक शेत्र के कारेकरताओं से इसे लेकर बाचीद भी की कारेकरताओं ने दिल खोल के काम किया है पूरे जोट उत्सा के साथ उन्होंने काम किया और उसी का परिणाम जो आने वाला है वो जीत के उसमें आने वाला है लेकिन उसके पहले ही जो है कारकरताओं ने जो जीत है उसकी जसनी की तैयारी सुरू कर दी है खरगोंजले की भगवानपुरा विधानसभा है जहांके कांग्रेस प्रक्तियासी केदार दावर उनके समर तक खुद मिठाई की दुकान पर पहुंचे और यहां मिठाई का आडर भी उन्होंने दिया क्या कहना चाहेंगे जैसे अभी तो मद्दकर्णा बाकी है उसके पहले ही आपने तैयारी सुरू करनी यह जीत के जैसनी की जीत को लेकर पूरी तरह से आस्वस्त है हैं और हम इसी तैयारी को लेकर अभी कावन किलो लड़ू का हमने आडर दिया है और साथ में आधिस वाजी और तुल्मालाओं की भी तैयारी बींधिना में आएंगे लेकिन उसके पहले ही जो कारिकरता हैं उनमें इतना आत्विस्वास है कि उन्होंने जीत के जसने की पूरी तैयारी सुरू कर दी यहां तक कि मिठाई की दुकान पर लड्डू का जो आडर है वो भी एक कावन के लोग का भगवान पुरा छेतर के जो केदार डावन उनके कारिकरतों ने कर दिया है और मिठाई की दुकान संचालक के द्वारा भी अलग से एस्ट्रा करीब सवा कुंटल यहां लड्डू बनाए जाए जाएं आस्तोष परोईत न्यूजेटीन खरगोन हमारे देश में परंपराओं के नाम पर अजीब और गरीब काम किये जाते हैं हर दिन कहीं न कहीं से ऐसी खबरें आ रही है जहां मासूमों के साथ परंपरा और अंदुश्वास के नाम पर जदती हो रही है पालकी में बच्चा रो रहा है इसके माबाप बच्चे को पालकी में रखकर पानी में डाल रही है सोचिए एक छोटी सी गलती और क्या कुछ भुगतना पड़ सकता है रशल ये तस्वीरे बैतूल के घंस देही तहसिल के पूर्णा मेले की है जहां कार्टिक पूर्णीमा के दिन से तापती नदी के तट पर मेले का आयोजन किया जाता है मानिता है कि जिसे संतान नहीं होता वो इस मेले में आकर संतान प्राप्ती की मननते मांगते है और जब एक दो साल या फिर कभी भी पुत्र प्राप्ती होता है तो यहां आकर एक प्रमपरा निभाते हैं संतान के जन्द के बाद पानले में लिटा कर नदी की धारा में छोड़ा जाता है और नदी का दूसित पानी भी परशाद कहकर पिलाया जाता है संतान की चाहती से नहीं होते हैं घर में जब भी बच्चों की किलकारियां गूंचती है तो रौनक बढ़ जाती है हमारे देश में लोग संतान प्राप्ती के लिए मंदिरों में मननते भी मांगते हैं और मननते पूरी होने पर तरह तरह के काम करते हैं अब इसे विश्वास कहें या फिर अंध विश्वास लेकिन इस तरह की प्रमपरा हैं कहीं न कहीं बच्चे की जिंदगी के साथ खिलवाड कर रही है यूजेटिन कभी भी किसी के आस्था पर सवाल नहीं खड़े करता है लेकिन जो परंपरा निभाई जा रही है इससे अगर किसी तरह नुख्षान होता है तो फिर जिम्मेदार कौन होगा क्या आस्था के नाम पर ये परंपरा सही है इधर उजेन में सडक पर कार से स्टंट बाजी करने के मामले में पुलस में बड़ी कारवाई किया है वाइरल वीडियो के आधार पर पुलस में कारवाई करते हुए कार मालिक निहाल सिंग को इंदौर से गिरफतार कर लिया है अलग के जो वाइरल वीडियो है उसमें कार मालिक मोजूद नहीं था फिल्हाल कार को जब्द किया गया है और जो लड़के वाइरल में दिखाई दे रहे हैं वो इन दार में काम करते है ये सभी उज्ञेन आये थे इसी दौरान किसी नेन का वीडियो बना लिया सब ही युकों को पकड़कर उज्जैन लाया जाएगा जो अब बर्तवान मालिक है उसका भाई था वो अपने दोस्तों के साथ यहां पर आये होंगे उज्जैन को दर्सन करने के लिए और फिर उनके द्वारा यह हरकत हुए इधर मंडला जिले में हाइकोट के निर्देश के बाद नगरपालिका और तहसीलदार ने जिले के मुख्य मारगों से अतिक्रमन हटाने की कारवाई की है ये कारवाई उदय चौक से लिकर नहरूस मारक तक मुख्य नगरपाली का अधिकारी गजानन नाफले तहसीलदार डॉक्टर अजेंदर नात प्रजापती और पुलिस की देखरेक में की गई कारवाई करने से पहले नगरपाली का ने सभी हतिकरमन कारियों को नूटिस देकर बेजा कबजा हटाने के हिदायद दी थी बावजूद इसके कबजा नहीं हटाया गया इसके बाद प्रशाष ने कमले ने एक्शन लिया और मुख्य मारगों से हतिकरमन हटाया गया विशेश तोर पर मॉडल रोड के किनारे बने फुटपाथ में छोटे और बड़े व्यापारियों ने जो कबजा किया हुआ था उसे हटाया गया फुटपाथ में रखी सामगरी को जफ्ट कर लिया गया है अधिकरमन हटाना था और मानने उच्छन लिया ने दौरा भी बताया गया था कि ये रोड से पूरा अतिरम हटाया जाया करते है रोड खाली किया जाया इसी के अंदरगात आज सुबह से ही तशिल्ला साब मैं और पुलिस प्रशासन की पूरी टीम ने ये कारवई कर गया है खरगोन जिले के मेन गाउं थानेगी जैता पर पुलिस ने अवैद हतिहारों के अंतरराज्जी गिरों का परदा फाश करते हुए पुलिस ने दोनों आरूपियों से पुस्ताज कर हतिहार सप्लाई करने वाले जिले के सिगनुर के रहने वाले रोशन सिकलीगर को गिरफतार किया है अवैद हतिहार बनाने का सामान भी जब्त किया गया है इधर जबलपूर के एक सेक्योर्टी गार्ड की जिद चर्चा का विशय बन गई है 25 साल से उनकी कोशिश ने आखिरकार रंग दिखाया और 55 साल की उम्र में उन्होंने गणित से मैच से MSC की पढ़ाई पूरी कर ली हाथ में MSC की डिगरी है और चेहरे पर सुकून ये हैं राजकरण पेशे से सिक्योरिटी गार्ड हैं लेकिन पढ़ने का शौक ऐसा कि इन्होंने जिद ही ठान ली राजकरण को पढ़ने की इच्छा थी लेकिन उनकी आर्थिक स्तिति आड़े आ रही थी लेहाजा उन्होंने पढ़ाई छोड सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी कर ली बाद में वे गणित से MSC करने का खयाल मन में पाल बैठे 1996 में ही राणी दुरगावती विशुविद्याले में उन्होंने आबेदन किया 1997 में परिक्षा दी जिसमें वे पास नहीं हो पाई राजकरण को पहली ही कोशिश में असपनता हाथ लगी लेकिन ये सलसला रुका नहीं और वो लगातार परिक्षा देते रहे पर कामिया भी नहीं मिले कोरोना काल के दौरान साल 2020 में उन्होंने MSC प्रथम वर्ष की परिक्षा दी और अगले साल 2021 में MSC बितिये वर्ष की परिक्षा पूरी की तो मैंने 25 बार पूरे दिये मगर मेरे को 20-20 में नमबर आ गए प्रिवियस पास होगे जो कि प्रिवियस सबसे कटिन होता है उसमें पूरे अडिशनल सब्जेक्ट रहते हैं मन में अगर लगन हो तो हर सपना साकार हो सकता है ना ही आर्थिक स्थितियाड़े आती है ना ही असपलता कम से कम राज करणने तो इस बात को साबित ही कर दिया और स्पीच कवरदा से मिल रही है बड़ी खबर हत्या कर शव को दफनाने का मामला शिकायत के बाद शव को बाहर निकाला गया है मिरतक की पत्नी ने इस बात को लेकर शिकायत की थी और आखिरकार जो शव को दफना दिया गया था उससे निकाला गया पढ़ताल आगे की जाएगी वैज्यानिक साक्ष्य साइन्टिफिक एविडेंस अब इस मामले में जुटाए जाएगी हत्या कर शव को दफनाने का ये पूरा मामला है शव को बाहर निकाल लिया गया है मिरतक की पत्नी ने इस बात की शिकायत की थी कवर्दा से बड़ी खबर आपको पता दे हत्या कर शव को दफनाने का ये पूरा मामला है इसके बाद पत्नी में इस मामले की शिकायत की और शव को बाहर निकाला गया अब फिर से परताल की जाएगी FSL की टीम के जरी परताल की जाएगी वैग्यानिक साक्षर जुटाए जाएगे, साइंटिफिक एवेडेंस जुटाए जाएगे इस हत्या से जुड़े मामले में शव को दफना दिया गया था हत्या करने के बाद कवर्धा का ये पूरा मामला है म्रतक की पत्नी नहीं इस बात के शिकायत की थी म्रतक की पत्नी की शिकायत के बाद आखिर कार अब शव को बाहर निकाला गया है कवर्धा का ये पूरा मामला जहां हत्या के बाद शव को दफना दिया गया था पत्नी नहीं इस बात की शिकायत की और अब उस शव को बाहर निकाला गया है सायोगी मनीश उस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए है मनीश बहुत पेचीदा ये घटना करम है बताईए जरा असके बारे में क्या अपडेट है बिल्कुल अलिज जिसके जनकारी मिल पाई है उसके अंसार तो पत्नी और उसके जो बच्चे है वो प्रिटक से काफी पर्षान से आया दी इन फरा पिकर उलाजियोगर करता था हमार्पिक करता है जिसके वो काफी पर्षान थे इसी के जलते उनके दोराज जो है 26 नमंबर को उसके अटेंडे से पिटाएकर हत्या कर जे गया था और उसके जो है खेक जेते लेकिन काम वालों को गीर कर मौत होनी की जानकारी पता कर उसके जो को दफना भी दी गया था उसके बाद जब जानकारी हुई पुलिस को इसके सुचना दे गएगी हत्या कर उसके सौब को दफना गया और थाक चुपाने का प्रयास जो है उनकी पत्नी है कमला नहरू प्राणी संग्राहले से जहां जानवरों को ठंड से बचाने के लिए खास अरेंजमेंट किये गए हैं वन्य जीवों के पिंजरे में एंक्लोजर बाड़ों में वोडन बॉक्स लगाया गया है घास कंबल जाली बिचा दी गई है ठंड से बचने के लिए वन्य जीवों के कमरों में छोटे बल्ट से लेकर हैलोजन लाइट तक लगाय जा रहे हैं बताये जा रहा है कि चड़िया घर में मौसम के साथ साथ वाइल लाइफ एनिमल्स को देखने के लिए भीड भी उमड़ रही है अपरेटर को ने सारे रिकार्ड तोड़ दी हैं यही वज़ा है कि इनके लिए खास व्यवस्था की जा रही है और इसी के साथ इवनिंग एजेंडा में फिल हाल इतना ही खबरों का सलसला लगातार जा रही है नमस्कार